नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of indianfootball. सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे asian games की स्क्वाड के रिगार्डिंग। एक और यहाँ पे डिसअपॉइंटिंग खबर आ रही है, another two key player are going to miss the game against China. This two player are Lallianzuala and Sana Singh. Lallianzuala क्योंकि कल यहाँ पे उनकी जो कोलकाता से दिल्ली की फ्लाइट थी वो यहाँ पे जयपुर डाइवर्ट हो गई, तो उसके चलते वो सही टाइम पे टीम के साथ जुड़ नहीं पाए। एंड उसके अलावा यहाँ पे साना सिंह का अभी भी वीज़ा अप्रूवल नहीं आया है, तो उसके चलते वो भी यहाँ पे मिस करेंगे। तो इसके चलते ये दोनों प्लेयर आपके चाइना टीम गेम के बाद ही यहाँ पे टीम के साथ जुड़ेंगे। आ, उसके अलावा हम सबको पता है कि यहाँ पे नरेंद्र गहलोत एंड अनिकेत जाधव वो भी यहाँ पे क्या बोलते हैं China Game के बाद ही जुड़ने वाले हैं। तो फिर से आप बैक टू स्क्वायर वन आ चुके हो कि जहाँ पे आपके पास सिलेक्ट करने के लिए सत्रह अठारह प्लेयर है। ऊपर से हमारे जो कोच साहब है उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लियरली बोला है कि शायद मैं यहाँ पे sunil chhetri एंड संदेश झिंगान को चाइना के सामने ना खिलाऊं, मैं बिल्कुल वो रिस्क नहीं लेना चाहूँगा। मेरे दो की प्लेयर को अगर कुछ इंजरी विंजरी हो गई तो वर्ल्ड कप क्वालिफायर रिस्की हो जाएगा, तो उसके चलते उन्होंने वो बोला है। ऊपर से उन्होंने एक चीज़ और बोली है कि यहाँ पे हमने तो चाइना वाला गेम स्किप ही कर दिया है, हमारी प्लानिंग चल रही है for the game of Bangladesh and Myanmar, क्योंकि अगर वो दोनों गेम भी अगर हम जीत जाते हैं तभी हम राउंड ऑफ सिक्सटीन क्वालिफाई कर जाएंगे। और उन्होंने बोला है कि भाई हम अगर किसी मैच से हम एक रात पहले वहाँ पे पहुँच रहे हैं और बिना ट्रेनिंग सेशन के जा रहे हैं तो कैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि हम कुछ अच्छा कर पाएंगे। और एक चीज़ और उन्होंने मेंशन की है कि यहाँ पे हम चार वीक की कैंप की डिमांड कर रहे थे, वहाँ से हम ऐसी हालत में आ चुके हैं कि हम मैच से एक दिन पहले पहुँच रहे हैं। तो this is a disrespect to National team, उन्होंने ये बोला है। बिल्कुल सही बात है, डिसरिस्पेक्ट ही है। मतलब आप, आप देखिए कि इससे तो अच्छा आप पार्टिसिपेट ही नहीं करते, इस तरह से किसी भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। And this is all happening because आपने लास्ट मोमेंट पे सारी चीज़ें मैनेज करने के लिए देखी। अगर आपने पहले से ही सारी चीज़ें मैनेज की होती तो ये कभी भी हालत नहीं होती। तो this is a really really disappointing situation for the indianfootball to be honest. और मजाक बन के रह गए हम सच में यार। हमने ऑलरेडी अंडर ट्वेंटी थ्री क्वालिफायर्स को चांस था, गोल्डन अपॉर्चुनिटी वो गवा दिया, किंग्स कप में हमने बेड़ा गर्क कर दिया, अभी asian games का भी बेड़ा गर्क करने जा रहे हैं, और आगे कितने सारे इतने टूर्नामेंट बेड़ा गर्क करेंगे पता नहीं। मतलब ये सारी चीज़ें मिसमैनेजमेंट के चलते हो रही है। सो लेट होप सो कि कुछ यहाँ पे हमें आगे अच्छा मैनेजमेंट दिखे ताकि ये सारी चीज़ों से हम बाहर निकल पाए। Moving on to the second news is regarding guys, obviously बात करते हैं यहाँ पे Mumbai City versus FC Nassaji के आज होने वाले चैंपियंस लीग मुकाबले की। शाम साढ़े सात बजे से पुणे के बेलवाड़ी स्टेडियम में खेला जाएगा। Jio TV, fan code and sport eighteen के ऊपर आप इस मैच को देख सकते हो। अगर टीम न्यूज़ की बात करें तो देश बकिंघम ने यहाँ पे Mumbai City के लिए बोला है कि फॉरेनर्स में नासिर अल खयाती अनअवेलेबल है क्योंकि वो यहाँ पे अभी भी उनका वीज़ा नहीं आया है, तो उसके चलते वो टीम में नहीं जुड़े हैं। एंड नोकबेर हम सबको पता है कि इंजर्ड है, तो वो भी यहाँ पे मिस करेंगे इस मैच को। तो पांच फॉरेनर यहाँ पे Mumbai City के पास हैं एंड शायद पांचों के पांचों स्टार्ट भी कर जाए, you never know. And उसके अलावा यहाँ पे अगर FC Nassaji की बात करें तो उनके लिए उनका जो की स्ट्राइकर है अल्लाह अब्बास, वो भी यहाँ पे मिस करेंगे क्योंकि उनको भी यहाँ पे वीज़ा अप्रूवल नहीं मिला है, तो उनके लिए भी एक बड़ा झटका वो है। लेकिन डेफिनेटली इस मैच में Mumbai City going as a favourite क्योंकि यहाँ पे चैंपियंस लीग में खेलने का एक्सपीरियंस है, होम गेम एडवांटेज है, टीम सेटल है, दुरांत कप में अच्छा करके आ रही है, प्री सीजन में अच्छा करके आ रही है, वेल सेटल स्कोर है, उतना ज़्यादा कोई यहाँ पे क्या बोलते हैं चेंजेस की जरूरत नहीं है। And definitely FC Nassaji एक अच्छी फाइट जरूर पुटअप करेंगे, लेकिन जो मेरा स्कोर प्रेडिक्शन रहेगा for this match, I am going with two one victory to Mumbai City. And ये मैच उनको जीतना ही पड़ेगा अगर उनको यहाँ पे राउंड ऑफ सिक्सटीन वो क्वालिफाई करने के लिए देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे FC Nassaji एंड नवबहोर ये दोनों टीमों को ही आपको टारगेट करना पड़ेगा अपने ग्रुप में, क्योंकि अल हिलाल के सामने तो काफ़ी डिफिकल्ट होना है, जिस तरह से उनकी सुपर टीम है उनको बीट करना मुश्किल है। तो ये दोनों टीमों टीमों के सामने अगर Mumbai City रिजल्ट निकाल लेती है नवबहोर एंड FC Nassaji के सामने, तो जो उनके चांसेस है for qualifying into the round of sixteen वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। एंड अगर की प्लेयर की बात करें Mumbai City के लिए तो ऑब्वियसली चांगते, ग्रेग स्टुअर्ट, ये सारे यहाँ पे काफ़ी क्रूशियल प्लेयर रहने वाले हैं। डिफेंस I would say वो भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इस तरह के कप कॉम्पिटिशन के मैचेस में। एंड FC Nassaji के पास कुछ अच्छे स्ट्राइकर है यहाँ पे, भले ही अल्लाह अब्बास मिस कर रहा है, लेकिन असदी जो मोहम्मद असदी है वो भी एक अच्छा यंग स्ट्राइकर है जो कि इन बिहाइंड रन काफ़ी बेहतरीन निकालता है। तो यहाँ पे ग्रिफिस, तीरी, मेहताब जो भी खेलेगा बैकलाइन में, I think they have to be very very careful, क्योंकि आप देखिए Mumbai City काफ़ी हाई लाइन खेलती है, तो काउंटर पे I think FC Nassaji वहाँ पे हिट करने के लिए देखेगी। और FC Nassaji की अगर हम बात करें तो उनके लिए तो यहाँ पे ड्रॉ भी अगर वो अवे पे ले लेते हैं तो उनके लिए पॉजिटिव रिजल्ट हो जाएगा, जबकि Mumbai City के लिए वो यहाँ पे डिसअपॉइंटिंग चीज़ हो जाएगी। तो Mumbai City के लिए definitely they have to go for win in this match. So let's see किस तरह से ये मैच यहाँ पे स्पान आउट होता है, लेकिन एक अच्छा एंटरटेनिंग मुकाबला हमें देखने को मिलेगा वो पक्की बात है। एंड उसके ऊपर से यहाँ पे इंडिया में भाई वीआर का भी डेब्यू हो रहा है, तो that's a good to see. यहाँ पे इस मैच में वीआर भी यूज़ किया जाएगा, तो फाइनली इंडिया में वीआर भी डेब्यू हो जाएगा, तो that's a great to see. And let me know guys आप क्या सोचते हो इस मैच के बारे में और आपका क्या प्रेडिक्शन है वो भी मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। Moving on to the next news इस रिगार्डिंग गाइस यहाँ पे i league की बात करते हैं, और i league में भाई ट्राओ एफसी ने यहाँ पे भाई सेनेगीज इंटरनेशनल स्ट्राइकर यहाँ पे इब्राहिम बाल्दे को साइन किया है, थर्टी फोर ईयर ओल्ड, जिन्होंने मतलब ला लीगा में एटलेटिको मैड्रिड के लिए भी खेल चुके हैं और उसके अलावा क्या बोलते हैं कि यूरोप की काफ़ी लीगों में खेल चुके हैं, तो उनको यहाँ पे इस सीज़न के लिए i league में साइन किया है। तो I think इस, इस सीज़न की जो i league है वो एक काफ़ी एक्साइटिंग i league होने वाली है, जिसमें सभी क्लब्स ने भी देखिए जिस तरह की साइनिंग्स की है, एक, एक काफ़ी कंपिटिटिव i league हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस सीज़न की रहने वाली है। सो let's see कि वहाँ पे भी कितनी फाइट हमें देखने को मिलती है, वो देखना इंटरेस्टिंग सा हो जाएगा। So that's it regarding guys Indian football news today, and I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।